इस वीडियो में गाइस हम लोग यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं niyo global card debit card और क्रेडिट कार्ड दोनों। जी हाँ, इस ऐप को मैं पिछले जो है डेढ़ साल से यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। तो क्या ये एक बेस्ट फॉरेक्स कार्ड है? आपको यहाँ पे फ्री एयरपोर्ट लाउंज के एक्सेस देखने को मिलते हैं। अब इन्होंने टर्म्स एंड कंडीशन चेंज कर दी है। क्या इनके हिडन चार्जेस है, पूरा डिटेल रिव्यू जानने को मिलेगा। अगर आप एज ए स्टूडेंट यहाँ पे कंट्री से बाहर जा रहे हो या इंटरनेशनल ट्रिप के लिए भी प्लान कर रहे हो तो ये वीडियो भाई आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहने वाला है। तो प्लीज़ पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। साथ में बताना चाहूंगा, अगर आप रिवॉर्ड्स के साथ में डायरेक्टली अप्लाई करना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो पहले देखिए, अगर मैं नियो ग्लोबल की यहाँ पे बात करूँ तो इन्होंने यहाँ पे जो है तीन बैंकों के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है। ये क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड दोनों ऑफर करता है। क्रेडिट कार्ड इन्होंने एसबीएम बैंक के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है। पहले इनका केवल एसबीएम बैंक के साथ में ही पार्टनरशिप था, लेकिन बीच में आरबीआई ने कुछ पंगा कर दिया एसबीएम बैंक के साथ, तो उनके डेबिट कार्ड के साथ में इशू हो गया जो बाहर की कंट्री के अंदर चलते नहीं हैं। मतलब बेसिकली आप इंडिया के अंदर उसको वर्क कर सकते हैं, लेकिन बाहर अगर आपको डॉलर्स में पेमेंट करनी है, स्वाइप करना है कहीं पे, तो वहाँ पे इशू आता है। तो उनके लिए इन्होंने यहाँ पे क्रेडिट कार्ड बना दिया एसबीएम बैंक के साथ में, जो कि काफ़ी अच्छे से काम करता है। और डेबिट कार्ड के लिए इन्होंने इक्विटास और डीसीबी बैंक के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है। अब मैं बात करने वाला हूँ स्पेशली इनका नियो का पहले क्रेडिट कार्ड के बारे में, जिसको मैं पर्सनली डेढ़ साल से यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। तो देखिए, पहली चीज़ तो ये ये एक सिक्योर क्रेडिट कार्ड है, यानी आपको कोई भी सिबिल या फिर कोई भी इनकम प्रूफ ऐसा कुछ भी आपको नहीं चाहिए होगा। सिक्योर क्रेडिट कार्ड है तो यहाँ पे आपको एक फिक्स डिपॉजिट क्रिएट करनी पड़ती है। तो मिनिमम एफडी की बात करूँ, पाँच हज़ार रुपये की एफडी आपको बनानी पड़ती है। क्रेडिट लिमिट जितने की एफडी बनाओगे उतना आप पैसा यूज़ कर सकते हो। मैक्सिमम एफडी जो है पचास लाख की है। इंटरेस्ट एसबीएम बैंक के अकॉर्डिंग चलता है, साढ़े छः से सात परसेंट के बीच में मिल जाता है। यूएसपी बात करूँ क्रेडिट कार्ड की स्पेशली, तो जीरो फॉरेक्स मिल जाता है। यानी कि नॉर्मली आप अपने जो क्रेडिट कार्ड्स होते हैं, जो डेबिट कार्ड्स होते हैं, जो फॉरेन में जाके आप स्वाइप करते हैं, या इंडिया में बैठे बैठे ही कई इंटरनेशनल जो साइट्स होती है, होस्टिंग की साइट होती है, या कोई भी इंटरनेशनल साइट हो गई जहाँ पे डॉलर्स में पेमेंट करना है, तो वहाँ पे आपका क्या होता है, दो से ना तीन परसेंट एक्स्ट्रा कटता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे आपकी बच जाती है। और सबसे बढ़िया बात भाई, ये क्रेडिट कार्ड है तो गवर्नमेंट ने रिसेंटली जो है टीसीएस लगा दिया है इंटरनेशनल लिमिट्स के ऊपर, वो भी बीस परसेंट का। तो अच्छी बात क्या है, एक क्रेडिट कार्ड ना उस दायरे के अंदर नहीं आता, तो यहाँ पे आप दबा के खर्चा करो, कोई भी आपका टीसीएस नहीं करता। कैशबैक की बात करो तो एक परसेंट मिल जाता है इस क्रेडिट कार्ड को अगर आप इंडिया के अंदर यूज करते हो, कहीं पे भी यूज करते हो, ऑनलाइन ऑफलाइन, आपको एक परसेंट का कैशबैक देखने को मिल जाता है। इंटरनेशनल लाउंज एक्सेस भी देखने को मिल जाते हैं इस क्रेडिट कार्ड के ऊपर, लेकिन अभी रिसेंटली इन्होंने लिमिट लगा दी, अगर आप पचास हज़ार रुपये यहाँ पे स्पेंड करते हो outside outside of the India, तभी जाके आपको इंटरनेशनल लाउंज एक्सेस मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे मैं इस ऐप का आपको लाइव इंटरफेस दिखाता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने मेरे पास में यहाँ पे सिक्योर जो है क्रेडिट कार्ड है, यहाँ पे नियो ग्लोबल का एसबीएम बैंक की तरफ से।
और इस क्रेडिट कार्ड की अगर मैं खास बात बताऊं, पहली चीज़ सबसे बड़ा यूएसपी तो यही है कि इसके अंदर कोई भी फॉरेक्स के यहाँ पे आपके चार्जेस नहीं लगते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, जैसे अभी आप देख सकते हो 7 मार्च को मैंने 48 डॉलर्स का यहाँ पे पेमेंट किया हुआ है। तो यहाँ पे जो भी यूएसडी का रेट चल रहा था 82.93, केवल वही मेरा यहाँ पे डिडक्ट हुआ है। इसके अलावा जो 2 से 3% का जो मार्कअप होता है, बेसिकली फॉरेक्स चार्जेस होता है, वो यहाँ पे मेरा सेव हो जाता है। प्लस भाई life time free credit card है, कोई भी ज्वाइनिंग फीस नहीं है, एनुअल फीस नहीं है। बस यहाँ पे दिक्कत यह है कि अगर आपको जितनी अपनी लिमिट चाहिए उतने की भाई एफडी बनानी पड़ेगी। इसका मतलब क्या है, अगर मेरे को लिमिट यहाँ पे इंक्रीज करनी है अपने क्रेडिट कार्ड की तो उतने की ही मेरे को एफडी बनानी पड़ेगी। आप देख सकते हो अगर मेरी छब्बीस हज़ार सिक्स सेवन नाइन की मेरी एफडी है तो उतनी ही लिमिट ना मेरे को क्रेडिट कार्ड के अंदर मिली हुई है। तो अगर मेरे को यहाँ पे ज़्यादा पैसा स्पेंड करना है तो ऑब्वियसली बात है पहले मेरे को एक फिक्स डिपॉजिट यहाँ पे जो है बेसिकली बनानी पड़ेगी, तब जाके मेरी क्रेडिट कार्ड की वो लिमिट जो है वो इंक्रीज होगी। इसके अलावा भाई इसी क्रेडिट कार्ड को अगर आप इंडिया के अंदर यूज करते हो तो आपको कुछ नियो ग्लोबल कॉइन्स वगैरह मिलते हैं और जितना भी ट्रांजेक्शन आपका आपका होता है उसके ऊपर सीधा 1% का कैशबैक मिलता है, यानी जो कॉइन्स मिलते हैं उसको आप कैशबैक के अंदर, रियल कैशबैक के अंदर आप कन्वर्ट कर सकते हो। इसके अलावा कई लोगों का डाउट ये रहता है कि एसबीआई बैंक का डेबिट कार्ड भी इशू होता था और कई लोग बोलते थे कि भाई वो कार्ड नहीं चलता है, तो डेफिनेटली वो कार्ड जो उसके अंदर प्रॉब्लम आती है, लेकिन डेबिट कार्ड के अंदर प्रॉब्लम आती है। क्रेडिट कार्ड की बात करूँ, मैंने इंटरनेशनल कई जगह पे यूज़ दिया हुआ है, बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। अगर आप स्वाइप भी करना चाहते हो, कहीं पे भी पीओएस मशीन के अंदर स्वाइप करना चाहते हो या ऑनलाइन भी कहीं कार्ड जो है यूज़ करना चाहते हो, बहुत अच्छे से स्मूथ तरीके से काम करता है। प्लस अगर मैं बात भी करूँ कि भाई कौन कौन सी कंट्री के अंदर आपका ये नियो ग्लोबल का कार्ड चलता है, तो आप भाई पूरी यहाँ पे लिस्ट देख सकते हो। मोस्टली यहाँ पे 130 प्लस कंट्रीज है जिसके अंदर ये कार्ड बिल्कुल डेफिनेटली यहाँ पे वर्क करेगा। कुछ कंट्रीज है यहाँ पे इन्होंने लिस्ट दे रखी है बाकायदा जिसके अंदर ये वर्क नहीं करता है। इसके अलावा ना इसके अंदर आपको एक लाउंज पास भी दिया जाता है। पहले ही आपको एज ए कॉम्प्लीमेंट्री दिया जाता था, कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन नहीं थी इस क्रेडिट कार्ड के ऊपर, यानी एक लाउंज पास मिलता था आपको, सीधा स्कैन करो कहीं पे भी लाउंज पे, इंटरनेशनल लाउंज के अंदर, और वो सीधा आपको आराम से एंट्री मिल जाती थी। लेकिन अब इन्होंने यहाँ पे कंडीशन ये लगा दी कि पचास हज़ार रुपये भाई पहले एक बिलिंग साइकिल के अंदर स्पेंड करो, तब जाके आपको लाउंज का पास मिलेगा। और भाई अच्छी बात बस यहाँ पे ये है कि अब अपग्रेड करके इन्होंने ये कर दिया है कि इंडिया के केवल इंटरनेशनल टर्मिनल्स नहीं बल्कि जो बाहर के भी है भाई उनके भी लाउंज एक्सेस यहाँ पे आप इजीली जो है एक्सेस कर सकते हो। इसके अलावा भाई ऐप के ऊपर ही आपको जैसे डीसीबी बैंक और इक्विटास दोनों का भी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। आप चाहो तो उनके साथ डेबिट कार्ड भी यहाँ पे ले सकते हो, यानी कि एसबीएम बैंक के साथ में आप क्रेडिट कार्ड ले सकते हो, और अगर आपको डेबिट कार्ड चाहिए तो आप डीसीबी और इक्विटास के साथ में प्रोसीड कर सकते हो। अब भाई बात करते हैं कि भाई कंपैरिजन क्या है ये क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड्स के बीच में। तो देखिए पहले अगर मैं जीरो फॉरेक्स की बात करूं तो क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड दोनों में आपको जो है सेम देखने को मिलता है, कोई भी चार्ज नहीं लगता है। लाउंज एक्सेस जो है पहले डेबिट कार्ड में भी देखने को मिलता था, लेकिन अब इन्होंने हटा दिया है।
एसबीएम के क्रेडिट कार्ड के साथ में भी लिमिटेशन लगा दी है। टीसीएस की अगर मैं बात करूं तो क्रेडिट कार्ड पे कुछ नहीं लगेगा, इक्विटास के ऊपर सात लाख तक फ्री है, उसके बियॉन्ड जाओगे खर्चा करोगे तो बीस परसेंट लगेगा। सेम डीसीबी के ऊपर कहानी है। अकाउंट ओपनिंग की बात करूं तो एसबीएम का जो क्रेडिट कार्ड है उसमें कोई भी ऐसे अकाउंट ओपन नहीं होता है, एफडी करानी पड़ती है पाँच हज़ार रुपये के मिनिमम। इक्विटास की और डीसीबी की बात करूं भाई तो वहां पे भी जीरो बैलेंस सेविंग अकाउंट है, लेकिन जो आपको डेबिट कार्ड इश्यू होगा ना उसका आपको पे करना होगा भाई, उसकी ना कार्ड फीस लग जाती है। तो कार्ड फीस की बात करो, इक्विटास यहाँ पे 199 चार्ज करता है, डीसीबी बैंक यहाँ पे 500 प्लस जीएसटी बेसिकली चार्ज करता है, और क्रेडिट कार्ड की कोई भी ज्वाइनिंग और एनुअल फीस नहीं है। एटीएम विड्रॉल की बात करो वो भी इंटरनेशनल, तो एसबीएम क्रेडिट कार्ड जो है पाँच सौ रुपये या फिर 2.5 परसेंट, दोनों में से जो भी ज़्यादा होगा वो चार्ज करता है। और इक्विटास और डीसीबी जो है डेबिट कार्ड जो है 499 चार्ज करता है इक्विटास, और डीसीबी जो है 149 प्लस टैक्सेस चार्ज करता है पर ट्रांजेक्शन के ऊपर अगर आप इंटरनेशनल विड्रॉल कर रहे हो तो। तो देखो भाई, अगर मैं ओवरऑल यहाँ पे कंक्लूजन देना चाहूँ तो अगर आप एक इंटरनेशनल ट्रैवलर हो या एज ए स्टूडेंट भी बाहर जा रहे हो या फर्स्ट टाइम ट्रिप प्लान कर रहे हो तो डेफिनेटली आप इस कार्ड के साथ में जा सकते हो। लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा सिर्फ क्रेडिट कार्ड ही अप्लाई करना, वो बेस्ट है भाई ट्रैवल के लिए। टीसीएस ही लगता है, फॉरेक्स मार्कअप भी आपका जीरो है, कहीं पे भी स्वाइप वगैरह भी कर सकते हो, बहुत अच्छे से काम करता है। कॉन्स की बात करूँ यार, लाउंज एक्सेस को थोड़ा सा हटा दिया, पहले कॉम्प्लीमेंट्री दे रहे थे और मैं दो बार यूज़ कर चुका हूँ, तो बहुत अच्छा फीचर था उनका। क्वार्टरली बेसिस पे एक लाउंज पास आपको आसानी से मिल जाता था। तो guys hope you like this video. अगर आप जानना चाहते हैं कि भाई और कौन कौन से बेस्ट फॉरेक्स कार्ड है तो मैंने डिटेल वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you guys, thank you very much.